दोस्तों Everest, ये नाम सुनने ने भर से हमारे विमाग में विशाल बर्फ से धके एक पहाड की छवी उभर करा जाती है एक पहाड जो अपने उपर बर्फ की एक ऐसी चादर ओड़े वे बैठा है, जहां किसी भी तरह के जीवन का होना मानो ना मुम्किन सा हो किताबों में हमें हमेशा ये बताया गया है कि मांट एवरेस्ट दुनिया की सबसे उची छोटी है जिसकी उचाई करीब 8,849 मीटर है, लेकिन क्या आपको बताएं कि एवरेस्ट आज भी लगतार बढ़ रहा है जी या, ठीक सुना आपने, इस पहाड की उचाई आज भी बढ़ रही है आज की अपने इस वीडियो में हम एवरेस्ट जुडी हर छोटी से बड़ी बात से आपको रूबरू कराने जा रहे हैं जैसे कि एवरेस्ट को सबसे पहले किसने खोजा, एवरेस्ट की उचाई कैसे माँ भी गई, क्या एवरेस्ट सच में अभी भी बढ़ रहा है और एवरेस्ट पर चढ़ने वाले सबसे पहले शक्स कौन थे तो बने रहे हैं दोस्तों वीडियो के अंत ता जिसका यहां की लोकल कॉमिनेटी में थी बहुत सादा धार्पिक और एकॉनमिक इंपोर्टेंस है वहीं बात करें तो माँट एवरेस्ट काई माँटीनियर्स के लिए उनकी जंदगी भर का गोल माना जाता है जहां पहुशने के बाद परवत रोही अपने जीवन की सबसे मुश्किल चड़ाई को पार कर लेते हैं माँट एवरेस्ट का नाम इसके सर्वेयर जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर रखा गया है जिन्होंने इसके सर्वेय में इंपोर्टेंट रोल निभाया था सबसे फिले आईए दोस्तों माँट एवरेस्ट से जुड़े रोचा के तेहास के बारे में कुछ जान लेते हैं ब्रिटेशर्स द्वारा 19th century से ही दुनिया की सबसे उची चोटी को खोजने की कोशिशें की जा रही थी और इसी दौरान ब्रिटेशर्स के द्वारा हिमाले की माउंटेन पीक्स का सर्वे किया गया था अब कुदाने की माउंट एवरेस्ट को पहले पीक 15 के नाम से जाना जाता था इसके बाद बृटिशर्स दुआरा साल 1802 से महान ट्रिग्नोमेट्रिक सर्वे का काम शुरू किया गया था जिसका मतलब ये था कि बृटिशर्स दुआरा भारत के जोग्राफी के साथ साथ नौर्थ में बनी हेमाले के चोटियां भी साइंटिफिक तरीके से माप किया जाएगा इसके बाद ब्रिटिशर्स के द्वारा सबसे पहले साल 1830 में माउंट एवरेस्ट को मापने की पहली कोशिश की गई आला कि बताया जाता है कि उस समें नेपाल सामराज्शे के साथ ब्रिटिशर्स के अच्छे रिष्टे नहीं थे कहते हैं कि 1815 में हुए एंगलो नेपाली सरकार ब्रिटिशर्स पर भरोसा नहीं करती थी और यही कारण रहा कि 1830 में नेपाल सरकार ने अंग्रेजों को माउंट एवरेस्ट को और मापने की प्राज़त नहीं थी आला कि इसके बाद भी ब्रिटिशर्स आडे रहे और उन्होंने इस पहार के निचले इलाखों के पास से माउंट एवरेस्ट को मापने की कोशिश की जानकार बदाते हैं कि 1830 से 1843 तक ब्रिटिश एंडिया के सर्वे और जनरल रहे सर्वे साइंटिस जॉर्ज एवरेस्ट ने सबसे पहले माउंट एवरेस्ट को मापने का प्रियास किया था एस दौरान उन्होंने एवरेस्ट के शिखर से जुड़ी सभी इंपॉर्टन कैलकुलेशन से जुटाली थी अलागी साल 1943 में जॉर्ज एवरेस्ट के रिटायर होने के बाद सर्वे टीम की कमान एवरेस्ट को मापने का काम साल 1856 में पूरा किया वहीं इसके बारे में बदाया जाता है कि 1856 में एंड्रियो वॉक ने जब सभी कैलकुलेशन को जोड़ा तो इसकी उचाई 29,000 फीट निकल कर आई लेकिन ये नंबर एक राउंड फिगर में आ रहा था तो इसमें उन्होंने 2 फीट अपनी मर्जी से जोड़ दिये अलागि ये बात सची है या फिर नहीं इस बात से कोई पुपता सबूत नहीं मिलता इन सब चीजों के बाद जो नंबर हमारे सामने निकल कर आया वो था 29,002 फीट अलागि उस समय तक इस चोड़ी का नाम पीक 15 ही था लेकिन साल 1865 में इस चोड़ी का नाम सर्वेयर जनरल चौर्ज एवरेस्ट की रिस्पेक्ट में माउंट एवरेस्ट रख दिया गया वहीं आपको बता दें कि ऐसा नहीं था कि एवरेस्ट को मापने का पूरा श्रेय सिर्फ अंग्रेजों को जो आता है इसमें एक नाम और भी था जिसकी इसमें बहुत एहम भूमी का रही थी और अंग्रेजों ने उन्हें इसके इतिहास से हटा दिया उनका नाम था राधा साथ सिक्दर के बारे में बात करें दोस्तों तो वह बंगाल के रहने वाले थी ताल 1831 में 30 रुपए पर मत की तनक्वा पर ब्रिटिश सरकार में नौकरी करनी शुरू की थी बदाते हैं कि उन्हें मैट्स की अच्छी नॉलेज थी इसलिए अंग्रेज सरकार ने उन्हें कर दिया था कुछ साल देरदून में काम करने के बाद 1851 में खलकत्ता में उनका दबादला कर दिया गया महां उन्हें हिमाले का सर्वे करना कर रही टीम को जॉइन किया और उन्हें चीफ कंप्यूटर का मैं काम होता था कि जो भी डीटा इगटा किया गया है उसे एनिलाइ उन्हें चीफ कंप्यूटर का पद दिया गया था, हलांकि उनकी असल खोज उनसे छीन ली गई, कहते हैं कि इस दौरान भारत कुलामी के जनसीरों से में जकड़ा हुआ था, यही बज़ा थे कि साल 1852 में सिक्तर की खोज को प्रिटिश सर्वेयर एंड्रियो वाग ने सर जॉ को दिलवा दिया था, दुनिया की सबसे उचे पहाड को अब तक जो लोग पीक पंद्रा कहते थे, उसका भी नाम बदल कर माउंट एवरेस्ट रख दिया गया था, वही बात करें तो जिस समय सिक्तर अपनी क्यालकुलेशन्स में हिमाले से लीकर दूसरे पहाड़ों पर ज दुनिया की सबसे उची चोटी होने के कारण गहे एरिया हमेशा ही बर्फ से धका रहता है, इसके इलावा जादा उचाई के कारण यहां ऑक्सिजन की जादा घमी होती है, जिससे की परवत रोहियों को यहां क्लाइंबिंग के दौरान कई मुश्किलों का सामना भी करना प यहां पर हवा की रफतार 200 से 300 किलोमीटर की हो जाती है, इसके इलावा आपको जानकर हिरानी होगी कि आज से 3 साल पहले तक एवरेस्ट की हाइट को 8848 मीटर मानते थे, लेकिन जैसे की हमने आपको पहली बताया कि यह लगतार बढ़ रहा है, तो इसको लेकर अब नई उच पहले तक एवरेस्ट की हुचाई मापने की कोशिश 2019 में शरू हुई, इस बेहत कॉंपलेक्स काम को अंजाम देने के लिए 2019 में एक एक्पिडिशन टीम चोटी पर भेजी थी, इधर साल 2020 में तिबबत की ओर से एवरेस्ट की हुचाई मापने के लिए एक एक्पिडिशन दरसल नेपाल सरकार का ऐसा एस्टिमेट था कि 2015 में आए डेवेस्टेटिंग अर्थकोएक की वज़ा से चोटी की उचाई में बदला आवास रखता है, इसलिए चोटी की सही उचाई को मापने का फैसला किया गया था, उससे में नेपाल की दरफ से ये कहा गया था कि आवरेस्ट की उचाई में लगतार बढ़ोतरी हो रही है, अब आप ये पूछेंगे कि आखिर इसकी उचाई बढ़ती क्यों है, तो दोस्तों आपको बताते हैं कि आज जो इंडियन सब कॉंटिनेंटन जिसे हम बोलते हैं, वो आज से कई करोणों साल पहले अफरीका के ए ये बहुती जादा रोमांशकारी है, लेकिन साथ में उससे कहीं जादा खतरनाग भी है, जादातर माउंटेनियर्स नेपाल की दरफ से एवरेस्ट पर चड़ाई करना पसंद करते हैं, इसके बारे में आपको बताएं तो सबसे पहले नेपाल की राज़ानी काट मांडू म आपको लुकला तक कर आस्ता प्लाइट से तेह करना होता है, इसके बाद करीब 10 दिन तक ट्रैकिंग करने के बाद माउंटेनियर्स एवरेस बेस कैम पर पहुंचते हैं, जिसकी उचाई करीब 17,500 फुट बदाए जाती है, आम तोर पर लोग स्प्रिंग सीजन में ही बेस क आम तक पहुंच जाते हैं, और कई बीक वहां रहकर हाई अल्टिट्यूट वाली जगहा के मौसम में खुद को अक्लिमेटाइज करते हैं, अक्लिमेटाइज मतलब किसी भी मौसम में खुद के शरीर को ढालना, इसके बाद हर साल महीं की शुरुआत में एवरेस पर एवरेस पर चढ़ाई कर चुके हैं, और इनमें से जादा तुर लोग महां के लोकल गाइड जिन्हें शेरपा भी कहा जाता है, वो हैं। कि ये लोग अपनी शुद के चलते बिना ऑक्सिजन के एवरेस पर चढ़ना चाहते हैं, वहीं तेहतर लोगों की मौद एवरेस टॉप पर से उतरते हुए हुई है। जिया, तो दोस्तों आज की वीडियो में फिलाल इतना ही, उमीद करते हैं कि आपको आज के इस वीडिय आपको पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं, तो जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूलें।